कि अगे अगे आपके लेकर के आई हूँ एक हेल्दी डिलीशियस डाइट स्नैक डिप की रेसिपी और यह बहुत ही डिलीशियस है साथी साथ सूपर हेल्दी है और जैसा कि मैं हमेशा अगर कोई recipe लेकर के आती हूँ तो वह healthy होनी ही है तब ही मैं लेकर के आती हूँ और यह आपके जो भी आप डाइट खाते हैं जो लोग डाइट में होते हैं वो अपनी जो भी food खाते हैं उसके taste को enhance करना चाहते हैं और यह उसमें एक बहुत जादा helpful ए recipe और अगर भी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब ने किया तो फटा फट जाओ यार उस लाल डिब्बे को क्लिक करके मेरे चानल को सब्सक्राइब करके भौकाल मचा दो क्योंकि आपको पता है content अच्छे मिलेंगे और चलिए अब हम सीखते हैं हमारी आज की रेसिपी सो इस healthy डिब को बनाने की रेसिपी का जो हमारा पहला इंग्रीडियंट है वो है mustard seeds जिया mustard seeds को यहाँ पे मैंने 2 टेबल स्पून मस्टर सीर्स लिये हैं इसको आपको 2-3 गंटे water soak करना है water में और उसके बाद आपको इसको use करना है mustard seeds जो होता है वो आपके metabolism को boost करता है increase करत है और आपके weight loss में बहुत जादा helpful होता है साथी साथ मस्टर सीर्स में जो होता है उसमें सेलेनियम फाइबर प्रोटीन फॉस्फोरस मेगनीज मेगनीशियम आयरन यह सभी पाए जाते हैं और यह आपके health के लिए भी बहुत जादा beneficial होता है साथी साथी है low calorie food भी होता है त इसमे लेंगे sesame seeds याने की तिल तिल को मैने फौडा सा ड्राय रोश्ट कर लिया है और उसके बाद मैं यह एं पर शीसमे सेलेंगे यहां गहारी जो होता है वो प्रोटीन रिज तो होता ही होता है साथी साथ इसमे लिग्延 नामन उन कर दो शुपाता है जो की बहुत कम प्लांट्स एंड सीड्स में पाए जाते हैं यह जो केमिकल होता है लिगनिन्स यह आपके फैट बर्निंग प्रोसेस को बहुत स्पीड अप कर देता है जिसके वज़द से आपका जो होता है वेट लॉस बहुत अच्छे तरीके से होता है नेक्स तम इसमें यूज़ करेंगे गोर्ण यह यह आट करेंगे लिए और यह वेट लॉस के लिए बहुत ही जादा बेनिफिशल होता है यह प्रोटीन रिच होता है ऐन इसमें डाइटरी फाइबर भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में पाय जाता है इसलिए आपके हेल्ट एन आपके कोलेस्ट्रॉल एन आ इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं इसकी कॉंटिटी यह दोनों ही चीज़े जो होती है यह आपके फैट बर्निंग प्रोसेस को बहुत जादा स्पीड अप कर देती हैं इसलिए मैंने इन्हें यहां पे यूज किया है और अब हम इन सारी चीज़ों को ग्राइंड करके एक पेस्ट रेडी कर लेंगे और यह आप जैसे की देख सकते हैं यह हमारा पेस्ट जो है वो रेडी हो गिया है और इसकी थिकनेस को जो है वह आप अपने according water increase or decrease करके maintain कर सकते हैं मैं अभी इसमें थोड़ा सा water add करूंगी उपर से आप भी इसी तरीके से अगर आपको लगे तो आप इसकी thickness को अपने हिसाब से इसकी consistency रख सकते हैं ये आपका 2-3 दिन आराम से refrigerator में चल जाएगा क्योंकि इसमें water added होता है तो ये बहुत जादा long lasting नहीं होता है लेकिन 2-3 दिन आराम से चल जाएगा अब हम इसमें add करेंगे थोड़ा सा salt as per your taste और उसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से mix कर लेंगे और ये हमारा delicious dip जो है ये ready हो गया है ये dip है आप चटनी कह सकते हो इसे आप dressing as a salad dressing भी use कर सकते हो आप अगर कोई boiled vegetable खा रहे हो आप उसमें भी इसको थोड़ा सा add करके उसका taste enhance कर सकते हो जब आप diet में होते हो तो आप इसे किसी भी चीज में आप इसे bread पे as a spread भी use कर सकते हो आप कोई भी चीज ऐसी खा रहे हैं जिसमें कि आपको थोड़ा सा taste low लग रहा है आप इसे उपर से डाल दीजिए और उसके बाद देखे कि उस food का वो कितना अच्छा increase enhance कर देता है उसका taste तो आप इसे use कीजिए आप इसे खाईए और मुझे बताईए कि आपको कैसी लगी मेरी यह healthy diet dip की recipe और जो लोग health conscious नहीं है जुनको जो normally भी खाते हैं वो भी इसे आराम से किसी पकोड़े के साथ chips के साथ किसी भी चीज के साथ लेकर के खा सकते हैं और enjoy कर सकते हैं तो आपको मेरी healthy diet dip की recipe पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो मुझे comment में बताईएगा जरूर कि कैसी लगी बनाने के बाद भी और बनाने से पहले भी और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो यार एक like तो बनता है तो please इस वीडियो को एक big thumbs up दे दिजिए वो मेरे लिए बहुत माहिने रखता है मुझे और innovative और अच्छे contents आपके लिए लाने के लिए motivate करता है और अगर आपको यह वीडियो वर्दी लगती है तो इसे अपने friends, family and social media links पे share भी ज़रूर कीजे ताकि और लोगों को भी मेरे इन वीडियो के बारे में पता चल सके और मिलती हूं मैं आपसे अपने next वीडियो में इसी तरह की किसी interesting recipe और remedy के साथ तब तक के लिए bye bye thank you so very much for watching this video